हाय गाइस, तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे input type week के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो कहता है the input type week allow the user select week and year. यदि आप input type week लिखते हैं तो जो यूजर है वीक के साथ साथ ईयर को भी सेलेक्ट करेगा। जैसे आपको कुछ इस तरह से वेब ब्राउजर पर शो करेगा यदि आप input type week लिखते हैं तो। यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पर वीक को आपको कुछ इस तरह का फील्ड मिलेगा। यदि आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपको कौन सा वीक है, पहला वीक है, दूसरा वीक है, तीसरा वीक है, चौथ पांचवा वीक है, छठा वीक है, सातवां वीक है, कौन सा वीक है, ठीक है, उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। और वो किस ईयर का है, कौन सा ईयर का वह वीक है, क्यों वीक है, आप उसके साथ यूजर से इनपुट ले सकते हैं। जो कि आपको इस तरह से लिखना है, फॉर्म, फॉर्म के अंदर लेबल या आपको देना चाहते हैं तो, और इनपुट में टाइप इक्वल टू वीक लिखना है। तो चलिए हम इसका एग्जाम्पल करके देखते हैं। ये मैंने पहले से ही कुछ टेक्स्ट को लिख करके रखा है। तो यहाँ पर देखिए हम क्या करते हैं, एक फॉर्म बनाते हैं। यहाँ पर मेरा फॉर्म बना हुआ है, इसके अंदर हम लिखते हैं पहले लेबल, ठीक है। लेबल के अंदर हम लिखते हैं फॉर किसके लिए, हम वीक के लिए वीक सेलेक्ट करेंगे तो वीक के लिए एक लेबल बना देते हैं वीक, और उसके बाद इनपुट टाइप, इनपुट टाइप क्या लिखना है, वीक लिखना है। यदि कोई input type week लिखेगा तो वह कौन सा वीक है और कौन सा वीक है और कौन सा ईयर है, कौन कौन सा वीक और कौन सा ईयर है, उसको वह दोनों को वह इनपुट एक साथ कर सकता है। तो चलिए हम इसका इसे हम वेब ब्राउज़र पर खोल के देखते हैं। इसे हम वेब ब्राउज़र पर खोल रहे हैं, आपको कुछ इस तरह से शो करेगा। देखिए वीक, ये जो वीक है यहाँ पर वीक होगा, कौन सा वीक और कौन सा ईयर। आप जैसे ही इसको सेलेक्ट कीजिएगा, देखिए अभी जो चल रहा है ये करंट में, देखिए छठ छठा वीक है, ये छठा वीक है, ठीक ना। यदि कीजिएगा this week तो यहाँ this week ये सेलेक्ट कर देगा। या आप, आपको लगता है कि नहीं 2021 नहीं 2022 का जनवरी में तीसरा वीक कौन सा हुआ था, तीसरा वीक आप यहाँ से ले सकते हैं, ठीक है। यदि आपको वीक सेलेक्ट करवाना है तो किसी किसी यूजर से, तो आप input type equal to week लिखिए, वीक के साथ साथ वह ईयर को भी कंटेंट करेगा, ठीक है। चलिए आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Till then thanks for watching this video.